सरकारी बस सेवा उपलब नहोने के चलते रेनुका जी विधान सबक शेतर में धाती धाल क्षेतर के लोगों को बड़ी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है खासकर सरकारी बस सेवा न होने से स्कूली छात्रों को बड़ी परिशानिया सामने आ रही है इस समस्या को लेकर क्षेतर की महिला है आज अखिर भारती जनवादी महिला समीती की पूर्व परदेश अध्यक्ष संतोष कपूर की अगवाई में डीसी सिर्मोर से मिलने पहुची और समस्या के समादान की मांग उठाए मीडिया से बात करते हुए संतोष कपूर ने बताया कि सरकारी बज सेवा उपलब्ध होने के चलते सेंकडों की संख्या में जातरों को परिशानिया उठानी पढ़ रही है उन्होंने कहा कि धाटीदार वासपास क्षेतर के सेंकडों बच्चे क्षेतर के ददावों में विभिन शेशनी संस्थानों में पढ़ने जाते है मगर आने जाने के लिए सरकारी बज की सुविधा उपलब नहीं है जी सर हमारी समस्या यह भी हमारी स्कूली बच्चे बहुत बड़ी दिक्कत में आ रहे उनको बस का कोई यह नियस कोई सुविधा नहीं उनके लिए बसकी प्राइवीट बसे हैं वो ना बिठाती कभी ना कभी आते हैं कभी नहीं आते बस बच्चे बहुत दिक्कत में असर्पूले में हमारे गाओं के उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा बुशन जुलिर्स